नमस्कार, मैं हूं MEHAK SHARMA और इस वक्त आप ये लाइव तस्वीरें देख रहे हैं हरियाणा के Karnal से। Karnal का एक ऐसा चर्चित मामला जिस मामले के बाद हत्या आरोपी का नाम सामने आ जाता है, उस हत्या आरोपी को कोर्ट में पेश करके पुलिस रिमांड पर भी ले लिया गया है और पुलिस इस पूरे मामले की गहनता से पूछताछ भी कर रही है। लेकिन इस दौरान भी यानी कि हत्या आरोपी का नाम सामने आने के बाद भी I B N twenty four को चाहे पूरे हरियाणा के लोग हों, चाहे पंजाब के लोग हों, पूरे देश भर से लगातार कई सारे फोन कॉल्स आ रहे हैं। हर कोई हर कोई ये बात कहता हुआ नजर आ रहा है कि पुलिस अपनी कार्रवाई कर रही है, इस बात पर कोई संदेह जाहिर नहीं किया जा सकता, कोई संदेह नहीं है कि पुलिस अपनी कार्रवाई नहीं कर रही है। लेकिन अभी भी अंजलि का नाम सामने कैसे आता है, अंजलि ने आखिर मासूम जस को क्यों मारा, इस बात का पुलिस खुलासा नहीं कर पा रही है, जो कि अपने आप में सबसे हैरानी की बात है। कल आपको याद होगा कि I B N twenty four की टीम Karnal के एस पी गंगाराम पुनिया के ऑफिस में पहुंची थी, उनसे बहुत सारे सवाल जवाब किए। सबसे पहला सवाल तो यही था कि आखिर अंजलि की ऐसी क्या दुश्मनी थी जस से, या फिर जस के पूरे परिवार से, या फिर किसी और सदस्य से, कि आखिर उसने मासूम जस की हत्या कर दी। जब विकास से पूछताछ की गई तो विकास के द्वारा ये जानकारी दी गई कि अंजलि मनोरोग चिकित्सक से काफी लंबे समय से दवाइयां खा रही थी, यानी कि उसकी मानसिक तौर पर जो स्थिति थी वो ठीक नहीं थी। यहां पर यहां पर कल एक और बड़ी बात सामने निकल कर आती है कि C I A two incharge Mohanlal की तरफ से साइको करार किया गया है अंजलि को, जो कि विकास से पूछताछ के बाद निकला। लेकिन जस के परिवार वाले, जस के खास तौर पर जो चाचा है अमन, उनका यह कहना है कि आइल्स कर रही थी अंजलि, अंजलि विदेश जाना चाहती थी, विदेश में जो जाना चाहती थी उसको लेकर वो आइल्स कर रही थी और उसके साथ बैंड आए थे। अब एक साइको व्यक्ति जिसकी मानसिक तौर पर स्थिति ठीक ना हो, उसके साथ बैंड आइल्स में कैसे आ सकते हैं, ये अपने आप में एक बड़ी बात थी, क्योंकि वो घर से कहीं बाहर जाती नहीं थी, उसका जस के परिवार से भी कुछ ज्यादा लेन देन नहीं था। ऐसे में जस की हत्या करने के पीछे कारण क्या था वो किसी को साफ नहीं हो पाया है कल। इसीलिए कल जो Karnal पुलिस की टीम है, Karnal के एस पी गंगाराम पुनिया, वो खुद गांव में पहुंचे थे। क्राइम सीन को रिक्रिएट करने के लिए एफ एस एल की टीमें मौके पर पहुंची थी। A S P A S P है हिमाद्री कौशिक इंद्री से, वो कल मौके पर पहुंची थी। गांव वाले तमाम इकट्ठा हुए थे, लेकिन इन सब के बीच अभी भी जस के परिवार वाले ये चाहते हैं कि इस पूरे मामले की सी बी आई जांच होनी चाहिए, क्योंकि वो पुलिस की कार्रवाई से अभी भी असंतुष्ट हैं। और ये आप देख सकते हैं पुलिस की गाड़ियां पुलिस की गाड़ियां कमालपुर रोडान में पहुंच चुकी हैं। और इसी के साथ साथ कल एस पी गंगाराम पुनिया की गाड़ी भी आप यहां पर देख सकते हैं। देखिए कल एस पी गंगाराम पुनिया खुद खुद सीन को क्राइम सीन को रिक्रिएट करने के लिए पहुंचे थे। एस पी हिमाद्री कौशिक भी खुद क्राइम सीन को रिक्रिएट करने के लिए पहुंचे। और ये छत की तस्वीरें आप देख सकते हैं। छत एक ऐसी छत, यानी कि जो छत इस वजह से बहुत ज्यादा चर्चा में आ गई क्योंकि पशुओं के शेड से पशुओं के शेड से सबसे पहले जस का शव बरामद होता है और उसी छत के साथ उसी छत के साथ एक और छत लगती है और छतों के साथ कई छत है, लेकिन राजेश की छत राजेश की छत इस वजह से चर्चा में आई क्योंकि क्योंकि राजेश की पत्नी जिसका नाम बंती है, उन्होंने पहले ही दिन ये बात कबूल ली थी कि उन्होंने सबसे पहले शव को अपनी छत पर देखा था और पुलिस के डर से पुलिस के डर से और कानूनी कार्रवाई के डर से उन्होंने उस शव को उठाकर, यानी कि मासूम जस के शव को उठाकर, ये देखिए इस इस शेड पर फेंक दिया, जिसके बाद नीचे जो महिला उन पशुओं को चारा दे रही थी या फिर पशुओं का जो भी वो काम कर रही थी, उसके दौरान ही उस महिला ने आवाज़ सुनी धड़ाम की, जिसके बाद वो भागकर दूसरी ओर आती है। और ये आप देख सकते हैं सीन रिक्रिएट किया जा रहा है। मेरी आप सभी लोगों से यही अपील कि जो भी लोग इस खबर को, इस वीडियो को देख रहे हैं, इसे साथ के साथ ज़रूर शेयर करें। जब भी इस तरीके का कोई बड़ा कोई बड़ा मर्डर का मामला सामने आता है, हत्या का मामला सामने आता है, तो पुलिस फिर से पूरा का पूरा सीन रिक्रिएट की, किया रिक्रिएट करती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जस की चाची जो कि इस पूरे मामले में मुख्य आरोपी है, इस पूरे मामले में हत्या आरोपी जिसका नाम सबसे पहले सामने आया है जस की चाची, कल अंजलि को भी गांव में लेकर जाया गया, राजेश को गांव में लेकर जाया गया, राजेश की पत्नी, राजेश की मां को कल गांव में लेकर जाया गया। कल गांव में बहुत ज़्यादा भीड़ थी, बहुत ज़्यादा भीड़ थी और अभी भी आप देख सकते हैं कि हिमाद्री कौशिक आपको दिखाई दे रही होंगी। मेरी आप सभी लोगों से यही अपील कि जो भी लोग इस खबर को, इस वीडियो को देख रहे हैं, इसे साथ के साथ ज़रूर शेयर करें। कल कल एक बार फिर से गांव में तनाव का माहौल देखने को मिला था।
एक सेकंड एक सेकंड मैम, क्या कुछ कहना चाहेंगे?
पाँच अप्रैल को बच्चा गायब हुआ था और अगले दिन डेड बॉडी मिली थी, तो उस संबंध में हमारी टीमें लगातार जांच कर रही है। आज मैं भी यहाँ पर मौका विजिट करने आया था, जो भी इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है उनके साथ में यहाँ मौका का मुआयना किया है। आसपास जो भी लोग यहाँ पर मौजूद थे उनसे बातचीत करी है और अभी जांच आगे बढ़ा रही है।
सर सीन रिक्रिएट किया गया है, सीन रिक्रिएट किया गया है सर,
सर बताया तमाम आरोपी भी यहाँ पर लेकर आए थे, उनको सीन को रिक्रिएट करवाया था कुछ।
हाँ जी, देखिए ये सारा जो जांच का इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है, जो इन्वेस्टिगेटिंग टीम अपनी संतुष्टि के लिए और मौके पे कोई और सबूत मिल जाए उसके लिए करती है, तो वही काम किया।
सीन रिक्रिएट किया सर लोग कहीं ना कहीं संतुष्ट नहीं है पुलिस की कार्रवाई से और सी बी आई जांच की मांग कर रहे हैं, इसके बारे में क्या कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए ऐसा है, परिजनों से हमारी बातचीत हुई है, पुलिस हमारी तरफ से जो बेस्ट कोशिश हो सकती है वो कर रहे हैं और जो भी साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन इस केस में इंश्योर की जा सकती है वो की जा सकती है।
सर अभी कितने दिन लग सकते हैं?
सर किसने किसने जो है सर क्या कुछ कहना चाहेंगे?
सर अभी कितने दिन लग सकते हैं सर? और
अंजलि ने सर किसने मारा है? सर अंजलि ने किस लिए मारा सर, कोई जानकारी?
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को subscribe जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।